स्वागत है आप लोग का vaibhav commerce class में। आज की वीडियो में हम लोग कॉस्ट अकाउंटिंग का Practical questions देखेंगे। Practical questions, हमने थ्योरी बहुत पढ़ लिया, बहुत बच्चे का रिकमेंड आ रहा था कि सर इम्पोर्टेंट Practical questions बताइए कॉस्ट अकाउंटिंग पे, तो हम आज आप लोग को बता देते हैं। तो सर कौन कौन से चैप्टर हमें पढ़ना है कॉस्ट अकाउंटिंग में, देखिए मैं आप लोग बता देता हूँ जहाँ से Practical questions बन के आएगा। पहला होता है Cost sheet, ठीक है, Cost sheet एकदम क्वेश्चन आएगा, ठीक है सर। दूसरा है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंटिंग, दूसरा क्या है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंटिंग। तीसरा है रिकॉन्सिलेशन। रिकॉन्सिलेशन में क्या बोलेगा कि, अ, कॉस्ट अकाउंटिंग और फिनेंस अकाउंटिंग का पैसा को रिकॉन्सिलेशन करना है। जैसे बैंक और कैश बुक बनाते थे ना अलेवन में रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट, उसी तरीके से वहाँ से भी क्वेश्चन आता है। और एक और वेरिएंस, ठीक है, variance, standard variance, material variance आएगा, लेबर वेरिएंस आएगा, variable variance, fix cost variance, ठीक है। तो ये चार टॉपिक जो है आप लोग को अच्छे तरीके से देखना है। तो देखो it is not possible for me कि I will cover all these chapter का क्वेश्चन, समझ रहे हो ना, बहुत सारे क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन है, तो all these question are not possible for me to complete solve. तो भाई कैसे होगा सर, तो मैं क्या करूँगा, हर चैप्टर से दो दो तीन तीन क्वेश्चन करवा दूंगा, कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दूंगा, then after you can solve each and every question in your book, ठीक है। बुक कर दे हो कि नहीं, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो मैं अच्छे से समझाऊंगा भी और अच्छे से बताऊंगा भी। सर ये छोटा सा क्वेश्चन आप क्यों लेके आए भाई, ये छोटा सा क्वेश्चन जरूर है लेकिन Cost sheet बनाने के लिए इसका बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को पहले बताऊंगा कि पहला क्वेश्चन है, ये कॉन्सेप्ट है कि रॉ मटेरियल कंज्यूम कैसे निकालने का। क्या बोलती पब्लिक, आप एक अकाउंटेंट बनने जा रहे हो तो रॉ मटेरियल कंज्यूम आपको निकालना पड़ेगा कि नहीं, तो कैसे निकालोगे। तो देखिए आपके पास क्वेश्चन में क्या दिया है, ओपनिंग स्टॉक दिया है, क्लोजिंग स्टॉक दिया है, परचेज दिया है, फ्राइट। फ्राइट क्या होता है सर, सामान लाने का खर्चा लगा, ठीक है, सामान लाने का खर्चा लगा। पेड ऑक्ट्री, कुछ ड्यूटी भी पे करोगे, ठीक है, कुछ ड्यूटी टैक्स ड्यूटी होता है ना। कॉस्ट मटेरियल को बेचने का खर्चा, सेल करने का, वेस्ट मटेरियल हो गया तो उसको सेल किए, direct expense which is direct related to what production. जैसे कि डायरेक्ट एक्सपेंस का एक एग्जांपल बोलो, यू आर ए अकाउंटेंट, तो क्या आप डायरेक्ट एक्सपेंस का एग्जांपल नहीं बोलोगे? सर हमें तो पता ही नहीं है भाई, डायरेक्ट एक्सपेंस मतलब वेजेज भाई, it is direct related to what production. Normal wastage क्या होता है कि नॉर्मल वेस्टेज कुछ हो सका मटेरियल में, ठीक है, कुछ वेस्टेज भी तो हो जाते हैं ना, तो वो होता है एबनॉर्मल वेस्टेज, ठीक है। एक होता है नॉर्मल वेस्टेज, एक होता है एबनॉर्मल वेस्टेज। नॉर्मल वेस्टेज क्या होता है सर कि अब वो हो तो होता रहेगा, हर बार होगा, लेकिन एबनॉर्मल मतलब, मतलब कि नहीं होना चाहिए, उससे रोका जा सकता था बट क्या हुआ वो रुका नहीं। सर जैसे मान लो कि भाई फैक्ट्री में आग लग गई तो खर्चा हुआ, तो वो एबनॉर्मल वेस्टेज, हर बार थोड़ी आग लगेगा भाई, हर बार आग लगता है क्या नहीं, तो ग-, वो उसे रोका जा सकता था उस आग को, तो उसको कहते हैं एबनॉर्मल वेस्टेज। कितना अच्छे सर आप एक्सप्लेन कर रहे हो भाई, एकदम एक्सप्लेनेशन देंगे, फुल फुल एक्सप्लेनेशन है, कॉन्सेप्ट कॉस्ट अकाउंटिंग का बादशाह बनना है ना तो भाई vaibhav commerce class को भी सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो एबनॉर्मल वेस्टेज का मतलब समझ में आया कि भैया उस खर्चे को रोका जा सकता था, अगर रोका जा सकता था लेकिन वो खर्चा हो गया तो उसे एबनॉर्मल वेस्टेज कहेंगे। अब जैसे कि क्या होता है, अब जैसे मान लीजिए बड़े बड़े ट्रक, बड़े बड़े आप समझ लीजिए टैंक होते हैं, टैंक में क्या होता है पेट्रोल जाता है एक स्टेज से दूसरे से, ठीक है, पेट्रोल तो वो थोड़ा चूते रहता है, थोड़ा लीकेज रहता है या थोड़ा बूंद बूंद गिरते रहता है, तो भाई वो क्या है नॉर्मल वेस्टेज वो होगा सर, वो होगा तो वो नॉर्मल वेस्टेज है। बट अब अब वो जो है टैंक आ रहा है, टैंकर, उसमें आग लग गया, ब्लास्ट कर गया, तो वो नॉर्मल वेस्ट, अब नॉर्मल वेस्टेज हो जाए, क्यों हर बार थोड़ी होगा, गलती से हो गया, उसे रोका जा सकता था बट वो ठीक है, समझ में आया ना, क्वेश्चन मैंने समझा दिया। अब हम क्या बोलेंगे कि सर हमें बता दो रॉ मटेरियल कंज्यूम कैसे निकालने का है, तो मैं सिंपल बोलूँगा, आप लोग को ध्यान से सुनना। ओपनिंग स्टॉक लिखने का, उसमें जो जो खर, जो जो परचेज से रिलेटेड है, परचेज माल सामान को खरीदने में, सामान को बनाने में जो भी खर्चा हुआ उसको जोड़ दो, माइनस क्या कर देंगे क्लोजिंग स्टॉक और सामान को बेचने का खर्चा। समझ में आया? जैसे सर, जैसे यहाँ देखो क्वेश्चन ऊपर पढ़ लिया ना, क्वेश्चन नोट कर लो और नीचे आओ, क्या करने का देखो ओपनिंग स्टॉक लिखने का, परचेज रॉ मटेरियल खरीदे, फ्राइट फ्लाइट ऑफ परचेज, ठीक है, लाने का गाड़ी भाड़ा, ड्यूटी पे पे किए और direct expense, these are related to production, ठीक है, तो ये सब क्या हो जाएगा, इन सबको जोड़ देंगे और बाकी जो भी सेल्स से रिलेटेड है उसे क्या करेंगे, घटा देंगे। क्लोजिंग स्टॉक घटेगा, sale, cost of raw material sold और एबनॉर्मल वेस्टेज जो खर्चा है तो उससे क्या हुआ, घट गया ना अपना, तो प्रोडक्शन घटा कि नहीं सामान, एबनॉर्मल वेस्टेज हुआ। तो जब अपन को इन सबको जोड़े इतना आया और इन सबको जोड़े इतना आया, तो ये दोनों में क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा ना। चौदह सड़सठ हज़ार छः सौ में चौदह हज़ार छः सौ घटेगा तो आंसर क्या आएगा, बावन हज़ार is your raw material consume. समझ आया? जितना भी ऐड होगा, ऐड क्या क्या होगा, परचेज का सामान और घट जाएगा सेल का सामान, तो then after you will get what, raw material consume. समझ में आया? समझ में आया? रॉ मटेरियल कंज्यूम। आ जाओ Cost sheet बनाएंगे, लेकिन एक और एक बार और निकाल के बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। अब बोलता है प्राइम कॉस्ट निकालना है, Cost sheet पढ़ रहे हैं सर, Cost sheet, ठीक है, cost sheet. Prime cost sir कैसे निकलता है, देख भाई प्राइम कॉस्ट निकलता है, मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। यहाँ लिखने का रॉ मटेरियल कंज्यूम कैसे निकलता है ऊपर बता दिया, इसमें लिखने का लेबर का खर्चा, ठीक है, लेबर का खर्चा और फिर डायरेक्ट एक्सपेंस लिखने का। जब इन सबको जोड़ोगे ना तो then you will get prime cost. समझ में आया? समझ में आया कि प्राइम कॉस्ट कैसे निकलता है? इसलिए तो सर ये ये आपने इसलिए बता दिया, हाँ भाई इसलिए मैंने बता दिया रॉ मटेरियल कंज्यूम कैसे निकलता है, क्योंकि रॉ मटेरियल कंज्यूम में लेबर को जोड़ने का और डायरेक्ट एक्सपेंस मैंने बता दिया क्या होता है, वेजेज से रिलेटेड कुछ भी खर्चा होगा। डायरेक्ट एक्सपेंस क्या होता है प्रोडक्शन को लाने में, जैसे फ्राइट, फ्राइट क्या है, डायरेक्ट एक्सपेंस है, समझ में आया? फ्राइट क्या है, डायरेक्ट एक्सपेंस है, लिख लो कॉपी पे, और फिर तब निकल जाएगा। जब इन तीनों को जोड़ोगे तो क्या निकलेगा, प्राइम कॉस्ट निकलेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? लाइक ठोको, लाइक ठोको।
ठीक है, तो अब अपने को बोल रहा है प्राइम कॉस्ट निकालने, तो आओ देखो पहले अपन क्या करेंगे सर, सीधा सीधे अपन निकालेंगे रॉ मटेरियल कंज्यूम। इस लिखा कि नहीं वो बताया कैसे निकालना है, ठीक है। तो रॉ मटेरियल कंज्यूम कैसे निकलता है, ओपनिंग स्टॉक लेने का, ठीक है, उसमें मटेरियल परचेज को जोड़ने का, और फिर, और फिर कैरी इनवर्ड माल लाने का खर्चा, माल लाने का खर्चा यानी परचेस से लिए थे, इन, इन सबको क्या करने का, जोड़ने का, ठीक है, इन सब क्या करने का, जोड़ने का। तो यहाँ अपन ने आए, अपन यहाँ इन तीनों को जोड़ दिया। अब सर घटाएंगे क्या, वही सेल से क्लोजिंग स्टॉक तो घटेगा, तो यहाँ क्लोजिंग स्टॉक भी घटा रहे हैं, सॉरी क्लोजिंग स्टॉक भी यहाँ, अ, घटा रहे हैं। और material return to supplier return हो गया, यानी वही बात है कि मटेरियल बेचे थे वापस आ गया, तो उसको क्या करेंगे, सप्लायर कर दिए, सॉरी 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 सप्लायर को हमने मटेरियल वापस कर दिया, तो वही घटेगा ना, कम हो गया ना, तो घटेगा चार हज़ार, तो टोटल कितना घटेगा, चौंतीस हज़ार। तो टोटल हमने घटा के कितना निकल लिया, रॉ मटेरियल कंज्यूम निकला एक लाख उन्नीस हज़ार। समझ में आया, समझ में आया एक लाख उन्नीस कैसे निकला सर, हमें समझ नहीं आ रहा। अरे भाई हम समझाते हैं। ओपनिंग स्टॉक जोड़ा, मटेरियल माल बनाने, अ, माल लाने का खर्चा, प-, परचेज किया, खरीदने का खर्चा, और जो कैरेट इनवर्ड माल लाने का खर्चा, ये तीनों जुड़ गया। उसके बाद घटेगा क्या, क्लोजिंग स्टॉक घट जाएगा, जी सर क्लोजिंग स्टॉक घट जाएगा। और मटेरियल आपने सप्लायर को रिटर्न कर दिया, आपने अपने सप्लायर को बोला कि भाई ये मटेरियल ले जा, वापस ले, तो उसे क्या करो, घटा दोगे, ठीक है। क्यों, क्योंकि सर कंज्यूम नहीं हुआ ना, वो रॉ मटेरियल कंज्यूम हुआ क्या, और जो बच गया क्लोजिंग स्टॉक, ये देखो क्लोजिंग स्टॉक क्यों घटाते हैं, बहुत बच्चे पूछेंगे कि सर आप कुछ ही बोल रहे हो, भाई क्लोजिंग स्टॉक क्यों घटाते हैं, क्योंकि भैया उस मटेरियल का काम नहीं पड़ा, वो मटेरियल कंज्यूम ही नहीं हुआ, वो पड़ा है, अब अगले मैन्युफैक्चरिंग में हम उसे यूज करेंगे, इसलिए उसे घटा दो भाई, क्योंकि वो कंज्यूम नहीं हुआ, हमें चाहिए कंज्यूम। और raw material return to supplier, आपने सप्लायर को रॉ मटेरियल रिटर्न कर दिया तो वो आपने कंज्यूम किया नहीं, तो सर हमने कंज्यूम क्या किया भाई, आपने वो कंज्यूम किया जो आपके पास पहले से मटेरियल था, आपने जो परचेज किया और आपको जो कैश खर्चा लगा। समझ में आ गया तो बोल दो यस सर। इसी तरीके से समझूंगा भाई, एकदम सिंपल क्वेश्चन आता है, कोई दिमाग मत लगाना कि भाई बहुत ट्रिकी क्वेश्चन आ जाएगा कि सर हम तो डर जाएंगे ना, और थ्योरी भी रहता ही है तो मिक्स हो जाएगा, मिक्सअप करके बनाना। समझ में आ गया। तो अपने को रॉ मटेरियल कंज्यूम निकल गया। और प्राइम कॉस्ट निकालने के लिए मैंने क्या बोला कि भाई रॉ मटेरियल कंज्यूम चाहिए, उसके बाद अपन को चाहिए डायरेक्ट वेजेज, डायरेक्ट वेजेज मतलब लेबर का चार्ज, ठीक है। तो डायरेक्ट वेजेज दिया हुआ यानी लेबर कितना है, अस्सी हज़ार। तो अपन ने यहाँ पर आए और अपन ने क्या किया, डायरेक्ट वेजेज भी लिख दिया, ठीक है। अब अपने को चाहिए डायरेक्ट एक्सपेंस लिख दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। इंग्लिश ज़्यादा बहुत हार्ड लिख दिया है, डायरेक्ट एक्सपेंस लिख देना, ठीक है। तो सर डायरेक्ट एक्सपेंस क्या है यहाँ पर देखिए, डायरेक्ट एक्सपेंस क्या है, चार्जेबल एक्सपेंस कितना है, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। आ जाओ, डायरेक्ट एक्सपेंस लिख दिए टेन थाउजेंड। टोटल इन तीनों को जोड़ोगे, इन तीनों को जब जोड़ोगे तो you get prime cost. आपके पास प्राइम कॉस्ट आ गया। सर आपने सब बताया, आपने सब कुछ बताया, लेकिन एक चीज़ नहीं बताया। मैंने बोला क्या भाई? सर ये कैरेज आउटवर्ड, यानी कि कैरेज आउटवर्ड जब है आप सामान को सेल करते हो ना सर, आप जब सामान को सेल करते हो तो उसके लिए गाड़ी भाड़ा लगता है, तो उसको हम कहते हैं कैरेज आउटवर्ड। और कैरेज इनवर्ड मतलब माल लाने का खर्चा, कैरेज आउटवर्ड मतलब माल बेचने का खर्चा। समझ में आया? हिंदी में एकदम सिंपल हिंदी में बताऊंगा, ठीक है। तो sir this is a not a part of what prime cost. Prime cost निकालना ये कहाँ का कॉस्ट है सर? अरे भाई जब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालोगे, जब आप इसी को आगे बढ़ाओगे, कॉस्ट से जब एक्सपेंड होगा ना आगे, हम जब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड करने का खर्चा निकालेंगे तब अपन जो है कैरेज आउटवर्ड लेंगे। समझ में आया? इसलिए कैरेज आउटवर्ड माल बेचने का खर्चा होता है, इसको जो है यहाँ पर प्राइम कॉस्ट में नहीं ऐड करते। सर अगर मान लो प्राइम कॉस्ट के आगे हमें जाना है तो हम क्या करेंगे भाई, इसके नीचे फैक्ट्री ओवरहेड होगा and then after factory cost निकलता है। बट अभी अपने को चाहिए क्या, प्राइम कॉस्ट निकाल लिया। समझ में आ गया ना? एक बार नोट कर लो और क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। क्वेश्चन लिखो और अपने से बनाओ, समझा भी दिया है। वीवीआई क्वेश्चन है, पूछेगा पूछेगा पूछेगा, ठीक है। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन भी करा ही दो सर, टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, दस मिनट का वीडियो हो चुका है। अब बोलिए आप लोग, बताऊं कि नहीं? हम्म, ये मैंने बोला ना, ये देखिए आगे बढ़ाया है, इसमें पूरा देखेंगे कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट के आगे फिर पूरा जोड़ा गया है एंड आफ्टर हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सेल पे पहुंच गए हैं। ये देखिए कैरेज ऑन सेल, क्या बोलती पब्लिक, अरे कॉन्सेप्ट पूरा मेरा क्लियर है भाई, ऐसे नहीं बैठ के पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। कैरेज ऑन सेल क्यों सर? क्योंकि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालना और अपन माल बेचने का खर्चा जोड़ेंगे, ठीक है। आइए देख ही लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर करवा दूंगा, लेकिन पहले मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ। क्या सर? देखो देखो मेरी बात ध्यान सुनो, आपको मैं एक पहले फॉर्मेट बता दूँ कॉस्ट शीट का। रॉ मटेरियल कंज्यूम जोड़ा, लेबर का खर्चा जोड़ोगे और डायरेक्ट कॉस्ट जोड़ोगे तो क्या निकलेगा, प्राइम कॉस्ट। एवं रट्टा हो जाना चाहिए। उसमें फैक्ट्री का कॉस्ट जोड़ोगे, क्या जोड़ेंगे, प्राइम कॉस्ट में जोड़ेंगे फैक्ट्री कॉस्ट जो निकलेगा वर्क कॉस्ट, इसको आप फैक्ट्री कॉस्ट भी लिख सकते। ये क्या है, factory overhead, sorry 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 I am so sorry, ये क्या है sir, this is what factory overhead. Factory overhead, जब फैक्ट्री ओवरहेड को जोड़ोगे ना प्राइम कॉस्ट में तो निकलेगा फैक्ट्री कॉस्ट, आप इसको वर्क कॉस्ट लिख सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद क्या करने का सर, उसके बाद आपको जो है ऑफिस का जो खर्चा है, ठीक है, चाहे वो सैलरी से रिलेटेड हो चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस हो, तो इसको क्या कहते हैं सर, इसको कहते हैं, अगर मैं आसान भाषा बोले, एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट। क्या कहते हैं सर, एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट। बोलो मैं सर एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट, तो उन सबको जोड़ देंगे तो अपने को आ जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या कॉस्ट ऑफ ऑफिस, ठीक है। उसके बाद अपन जो सेलिंग से रिलेटेड खर्चा है, जो भी खर्चा हमने एडवर्टाइजमेंट पे किया, एजेंट को सेल दिए वो सेल का खर्चा है, सब कुछ, तो तब निकलता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। समझ में आया? यस सर। अब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में क्या करते हैं हम, प्रॉफिट जोड़ देते हैं तो सेल निकल जाता है। समझ में आ गया तो बोल दो यस सर। आओ बता देता हूँ ऊपर से पढ़ के। रॉ मटेरियल कहाँ लिखोगे, अब बोलने की ज़रूरत है क्या? नहीं सर। सर फ्यूल क्या है? फ्यूल देखो क्या है। अब अगर मैं पूछूँ फ्यूल कहाँ लगता है सर, बड़े बड़े मशीन में जब सामान हम बनाते हैं तो वो कहाँ का खर्चा है? मैन्युफैक्चरिंग यानी फैक्ट्री का खर्चा है, तो फैक्ट्री ओवर में जाएगा। कहाँ जाएगा ये? ये कहाँ जाएगा सर? फैक्ट्री ओवर में जाएगा। समझ में आया? क्यों? क्योंकि ये फैक्ट्री का खर्चा है, फैक्ट्री का खर्चा है। इलेक्ट्रिक पावर कहाँ का खर्चा है बोलो ना, इलेक्ट्रिक पावर कहाँ का खर्चा है सर? ये सब कहाँ है? फैक्ट्री का खर्चा है, फैक्ट्री का खर्चा है, ठीक है। Process of general wall wages, process of general wages एक लाख छब्बीस हज़ार, देख लो ये वेजेज का खर्चा है, ठीक है। रिपेयरिंग अड़तालीस हज़ार, सब कहाँ का खर्चा है? फैक्ट्री का खर्चा है। वेजेज इनवर्ड माल लाने का खर्चा, यानी कहाँ जाएगा, कहाँ जाएगा? Cost of raw material consume में, cost of raw material consume में। ये देखो, ये देखो चला गया चार हज़ार। लाइट एंड वाटर कहाँ खर्चा है? नहीं बोल दो, लाइट एंड वाटर कहाँ खर्चा है? लाइट एंड वाटर सब फैक्ट्री का खर्चा है। क्यों? क्योंकि पानी नहीं लगता है क्या सामान बनाने में? पानी बिजली नहीं लगेगा। ऑफिस सैलरी ये कहाँ खर्चा है sir? Office salary is administration overhead, क्या बोलती पब्लिक, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड। तो यहाँ पर जाएंगे ऑफिस सैलरी लिख देंगे और एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस भी लिख देंगे। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप लिख सकते हो टोटल क्या, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस भी हो गया। यूनिट मैन्युफैक्चरिंग समझ में आ गया? यूनिट मैन्युफैक्चरिंग जो है एक यूनिट चालीस हज़ार यूनिट बनता है, चालीस हज़ार रुपया है मैन्युफैक्चरिंग का खर्चा है। एंड रेंट फैक्ट्री का है, देख लो लिख दिया बगल में फैक्ट्री रेंट, तो अपन जाएंगे यहाँ पर एंड फैक्ट्री रेंट चिपका देंगे, ठीक है, यस सर। Now factory का खर्चा है, डेप्रीसिएशन मशीन हुआ कहाँ खर्चा है? फैक्ट्री का खर्चा है। एडमिट एडवर्टाइजमेंट हुआ सेलिंग का खर्चा है। एजेंट को सेल दे रहे हो सेलिंग का, कैरिज ऑन सेल सेलिंग का खर्चा। समझ में आ गया? आप सबको वहाँ बैठा दिया अपन ने, अपन ने सबको बैठा, रॉ मटेरियल लिखा, उसमें फ्राई कैरेज इनवर्ड जोड़ा, cost of raw material consume निकल आया। फिर अपन ने वेजे भी जोड़ दिया, आ, कोई डायरेक्ट एक्सपेंस था नहीं तो अपन ने प्राइम कॉस्ट डायरेक्ट ही निकाल दिया। फिर उसके बाद फैक्ट्री ओवरहेड जोड़ा, यहाँ क्या है फैक्ट्री ओवरहेड है डी ठीक है। तो इसके बाद अपन को वर्क कॉस्ट निकल आया, उसमें अपन ने एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड जोड़ा और फिर सेलिंग ओवरहेड जोड़ा, तो then after we get total cost या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। समझ में आया? समझ में आ गया तो बोल दो भाई। सर एक बात और बता दो सर, बोल दीजिए सर ये सब कैसे निकल रहा है सर? सर ये सब क्या हो रहा है भाई? यूनिट कॉस्ट मैन्युफैक्चरिंग मतलब पर यूनिट, जैसे कि अब मैं आपको बताता हूँ साठ हज़ार है तो भाई साठ हज़ार एक यूनिट को कंज्यूम करने का कितना खर्चा, तो यहाँ यूनिट दिया ना चालीस हज़ार, तो साठ हज़ार को चालीस हज़ार से डिवाइड कर दो, ठीक है, साठ हज़ार को चालीस हज़ार से डिवाइड कर दो। उसी तरीके वही एक लाख छब्बीस हज़ार को किससे डिवाइड कर दो, चालीस हज़ार, सबको चालीस हज़ार डिवाइड कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा। समझ में आया? इन सब इन सब को जो है ना, ये सब मैं आपको बता दूं, इन सबको चालीस हज़ार डिवाइड करते जाओ, निकालते जाओ, निकालते जाओ, निकालते जाओ, कोई दिक्कत की बात, कोई कोई दिक्कत नहीं। कॉस्ट शीट समझ में आया? कॉस्ट शीट समझ में आया? नेक्स्ट वीडियो में फिर से कॉस्ट शीट का क्वेश्चन देखेंगे, बट इस वीडियो को अभी यहाँ तक अंत करते हैं, ठीक है। प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो इन सब क्वेश्चन को, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, बनाना घर पे बनाना, ठीक है। ये क्वेश्चन घर पे बनाना और फिर कल मैं इसका आंसर बताऊंगा अच्छे से। आपके बुक का क्वेश्चन है सब, ठीक है। वीवीआई क्वेश्चन लिया हूँ और प्रैक्टिस करा रहा हूँ, सिर्फ कॉन्सेप्ट बन जाएगा ना भाई, हज़ार क्वेश्चन बन जाएगा। ये बात बताऊँ, हज़ार क्वेश्चन करने से कुछ नहीं होगा, क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट समझ लोगे तो दस हज़ार क्वेश्चन बना सकते हो, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट मैं समझा रहा हूँ। Thank you very much. Channel पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और Telegram Channel join कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो को शेयर जरूर करना।